नमस्कार विद्यार्थियों, मैं कमलेश गुप्ता आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम कक्षा बारह की हिंदी पढ़ रहे हैं। हमारी पाठ्य पुस्तक का नाम है अभिव्यक्ति और माध्यम, जो कि हिंदी अनिवार्य और हिंदी साहित्य दोनों के अंतर्गत आती है। इकाई एक है जनसंचार माध्यम और उसका लेखन जनसंचार माध्यम हम पढ़ चुके हैं और लेखन हम यहाँ पढ़ रहे हैं, यानी जो लेखन की प्रक्रिया है उसको हम जान रहे हैं। हमारा अध्याय चार चल रहा है, पत्रकारीय लेखन के विभिन्न रूप और उनकी लेखन प्रक्रिया। इसके बारे में हम यहाँ जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। पिछली कक्षा में हमने फीचर लेखन के बारे में जाना कि फीचर किस तरह लिखे जाते हैं, साथ ही विशेष रिपोर्ट के बारे में जाना। आज हम विशेष रिपोर्ट का एक उदाहरण देखेंगे कि विशेष रिपोर्ट जो होती है वो कई बार तो फीचर की तरह लिखी जाती है, कई बार समाचार यानी उल्टे पिरामिड की तरह लिखी जाती है और कई बार दोनों का मिक्स रूप यानी दोनों को मिला करके उल्टे पिरामिड की तरह भी विशेष रिपोर्ट लिखी जाती है, साथ ही उसमें फीचर का भी मिक्स रूप कुछ दे दिया जाता है। तो आज हम यहाँ एक विशेष रिपोर्ट है उसको उदाहरण सहित देखेंगे। तो देखो बच्चों, ये जो विशेष रिपोर्ट है बिरहोरों का विलुप्त होता संसार, इसके ऊपर हम एक विशेष रिपोर्ट बनाई हुई है जिसको हम देखेंगे हमारी पाठ्य पुस्तक में। ये बिरहोरों क्या है बच्चों, ये एक आदिवासी जनजाति का नाम है, उसके ऊपर ये रिपोर्ट बनाई गई है कि किस तरह उनका जीवन यापन चलता है, किस तरह उनकी संख्या में कमी हुई, उन्हें कौन-कौन सी सुविधाएं मिलनी चाहिए जो उन तक नहीं पहुंच रही है और उनका किस तरह विकास की जगह वो अविकसित होते हुए और लुप्त होते हुए जा रहे हैं। तो उनके बारे में हम यहाँ एक विशेष रिपोर्ट देखेंगे। देखो बच्चों, जबहर पलामू बिहार, ये बिहार की एक जगह का नाम है। अखू बिरहोर की विधवा पत्तियों और घास फूस से बनी अपनी कुंभा या झोपड़ी के बगल में चुपचाप बैठी है। ये देखो बच्चों, कुंभा या झोपड़ी मतलब ये उस जनजाति के बारे में बताया गया है कि मतलब वो जंगल में रहती हैं और अपनी घास फूस की बनी झोपड़ियों की उनके पास में बैठी हुई है। बिरहोर बस्ती पलामू जिले के बालूमठ ब्लॉक में स्थित जबहर गांव के बिल्कुल बाहर है। ये सब बिहार में जो जगह हैं उनके नाम दिए गए हैं। जबहर के लोग, जिनमें से कुछ ने जिला मुख्यालय डाल्टनगंज के शानदार बंगलों को देखा है। ये जो बस्ती के लोग हैं ये कहाँ रहते हैं? जबहर गांव के बिल्कुल बाहर की तरफ रहते हैं। और जबहर गांव के जो लोग हैं उन्होंने जिला मुख्यालय यानी जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर होता है वहाँ के, वहाँ उसका नाम डाल्टनगंज है कि वहाँ के शानदार बंगलों को भी देखा है। बच्चों, ग्राम के जो लोग होते हैं, ग्रामीण लोग जो बहुत ज़रूरी जब उनके लिए होता है तो वो शहरों की तरफ जाते हैं, वरना वो अपना ग्रामीण जनजीवन उसी में ही अपना जीवन चलाते रहते हैं। तो देखो, इन कुंभों को एयर कंडीशनड कहते हैं। कुंभों को मतलब जो झोपड़ियाँ बनी हुई है उन जनजाति के लोगों की, उनको एयर कंडीशनड कहते हैं। वे ऐसा क्यों कहते हैं ये हमें उस समय पता चला जब छोटा नागपुर से आने वाली ठंडी हवाएं इन झोपड़ों से होकर गुजरी और ठंड से हमारी हड्डियाँ कांप गई। मतलब लेखक यहाँ बताना चाह रहा है कि जो आदिवासी बिरहोर जनजाति है उनके जो झोपड़े हैं जिनको कुंभा कहा जाता है, उनमें मतलब उनको एयर कंडीशन कंडीशनड कहा गया है यहाँ की एयर कंडीशनर की जगह। तो वो इसलिए कहते हैं, ये एक बिहारी भाषा का शब्द है, इसलिए कहते हैं क्योंकि छोटा नागपुर से जब ठंडी हवा इन झोपड़ों में से होकर जब गुजरती है तो ठंड से क्या है, हड्डियां कांपने लगती है। बिरहोर भी उसी ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषाई समूह के हैं जिनमें हो, संथाल या मुंडा जनजाति के लोग आते हैं। ये बिरहोर जो जनजाति है ये क्या है, ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषाई समूह की जनजाति है, यानी ऑस्ट्रो एशियाई जो हमारे यहाँ जितनी भी जनजातियाँ हैं उनको हम ऑस्ट्रो एशियाटिक जनजाति के नाम से जानते हैं, जिनमें संथाल, मुंडा और हो ये जनजाति के लोग आते हैं, उनमें ही बिरहोर भी आते हैं। वे जंगल यानी बिर के लोग हो हैं, यानी क्या है वो जंगल को बिर कहा गया, यानी बिर का वो हो, हो एक जनजाति का नाम है, वहाँ के ये लोग हैं। छोटा नागपुर क्षेत्र की खाना बदोश जाति के ये लोग मुख्य रूप से पलामू, रांची, लोहरदगा, हजारीबाग और सिंहभूम के आसपास विचरते रहते हैं। मतलब बिरहोर जनजाति के जो लोग हैं, जो जंगल के रहने वाले हैं, ये लोग क्या करते हैं, छोटा नागपुर क्षेत्र की ये खाना बदोश जनजाति, ये खाना बदोश जानते हो, एक जगह से दूसरी जगह घूमने वाली जो जनजाति, इनका कोई फिक्स या स्थित परमानेंट मकान नहीं होते हैं। तो ये कहाँ रहती है, पलामू, रांची, लोहरदगा, हजारीबाग, सिंहभूम, यानी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और इसके अलावा अपन बिहार के आसपास की जो जगह है वहाँ ये जनजातियाँ घूमती फिरती रहती हैं। कई मामलों में बिरहोर लोग बड़े अजीबोगरीब प्राणी हैं, यानी कि जो ये आदिवासी जनजाति के लोग हैं शहरों में रहने वाले लोगों से बिल्कुल अलग हैं। इनकी जाति भी समाप्त होती जा रही है। 1971 की जनगणना में बताया गया कि उस वर्ष इनकी संख्या लगभग 4000 थी, अब वे उन्नीस सौ तिरानवे में महज 2000 के आसपास है। यानी बिरहोर जनजाति के बारे में कहा जाता है कि इसकी जो मतलब जो जनजाति है अभी धीरे धीरे लुप्त होती जा रही है। जब इसकी 1971 में जनगणना की तब इसकी संख्या लगभग 4000 थी और जब उन्नीस सौ तिरानवे जनगणना की उन्नीस सौ तिरानवे की तो महज 2000 के आसपास ही लोग इसमें पाए गए। हो सकता है इससे भी कम हो। इसमें उड़ीसा से लगभग 144 और मध्य प्रदेश के 67 भी शामिल है, यानी जो 2000 लोग मिले हैं बिहार, उड़ीसा और मध्य प्रदेश के जंगलों में ये जनजाति रहती है, उसमें उड़ीसा के जंगलों से 144 और मध्य प्रदेश से 67 लोग भी इन 2000 में ही शामिल हैं। बेशक इनका मुख्य समूह बिहार में है। इस राज्य में 1971 की जनगणना के समय इनकी संख्या 3464 थी, यानी इनका जो मुख्य रहन सहन है ज़्यादातर ये जनजाति है जो बिहार में पाई जाती है, पर कुछ कुछ उड़ीसा और मध्य प्रदेश में भी ये लोग पाए जाते हैं। सन 1971 की जनगणना की थी बिहार में, जब इनकी संख्या 3464 थी। उन्नीस सौ सत्तासी में बिहार के एक सरकारी अध्ययन के मुताबिक इनकी संख्या घटकर 159 हो गई थी। बच्चों ये सरकारी आंकड़े हैं, उनके अनुसार उन्नीस सौ सत्तासी में बिहार में एक सरकारी अध्ययन कराया गया इस जनजाति का, तो वहाँ इनकी संख्या जो तीन हज़ार चार सौ चौंसठ थी वो घट करके 159 यानी एक सौ उनसठ रह गई थी। मध्य प्रदेश में इनकी संख्या 1971 में 738 से घटकर उन्नीस सौ इक्यानवे में सड़सठ हो गई थी। देखो बच्चों कितना मतलब कि जनसंख्या का जो है वो कमी आई है इनकी जनसंख्या में। कहाँ उन्नीस सौ इकहत्तर में सात सौ अड़सठ थी, कहाँ मतलब सिक्सटी सेवन रह गई। उसी तरह बिहार में कहाँ तीन हज़ार चार सौ कुछ थी और घट करके उसमें से बहुत कम जनसंख्या रह गई है। इनके समाप्त होते जाने की वजह उन जंगलों का धुआंधार ढंग से विनाश है। ये जनजाति क्यों समाप्त हो रही है? ये जंगलों में रहने वाली जनजाति है और ये इसलिए समाप्त हो रही है क्योंकि जो जंगल है उनका धुआंधार यानी धड़ाधड़ तरीके से उनका जो विनाश हो रहा है, जंगल कट रही है, क्योंकि जंगल से ही अपना जीवन यापन करते हैं, उससे इनका विनाश होता जा रहा है। जिन पर ये निर्भर है, जिन जंगलों पर ये निर्भर है, इनकी ज़रूरतों अथवा इनके अजीबोगरीब स्वरूप पर ध्यान दिए बिना तैयार की गई विकास प्रक्रिया से कोई मदद नहीं मिली। बिरहोर मुख्य रूप से शिकार जुटाने वाली जाति है। ऐसा नहीं है सरकार ने इनकी मतलब जाति में विकास के प्रयास नहीं किए। अंडमान की तरफ एक जड़वा जनजाति है, अंडमान निकोबार के जंगलों में एक जड़वा जनजाति है, उसके भी उनकी मतलब उस जनजाति को बाहर निकालने के लिए सरकार जो है वो बहुत प्रयास कर रही है। उसी तरह बिरहोर जनजाति के लिए भी सरकार ने विकास के बहुत प्रयास किए, पर क्या है इनकी इस विकास प्रक्रिया से इनको कोई मदद मिली नहीं। जो विकास की प्रक्रिया हुई वो इनके मतलब अनुसार नहीं हुई, वो अलग तरीके से ही होती चली गई, तो उससे इनको कोई मदद नहीं मिली। और बिरहोर की जो जनजाति है वो मुख्य रूप से शिकार जुटाने वाली जाति है, यानी मार करके जानवर को मार करके शिकार करके खाने वाली ये जाति है। जब जंगलों का विनाश हो जाएगा तो जानवर नहीं रहेंगे, जानवर नहीं रहेंगे तो इनको खाने को नहीं मिलेगा, तो धीरे धीरे ये जनजाति है जो लुप्त होती जा रही है। वे रस्सियाँ बनाने और लकड़ी का काम भी करते रहे हैं। जंगलों को आरक्षित कर दिए जाने के बाद से वे न तो लकड़ी काट सकते थे और न ही रस्सी बनाने के लिए रेशा निकाल सकते थे। अब शिकार के अलावा अब जब जंगल कम हो गए तो ये शिकार का काम छोड़ करके क्या करते थे, रस्सियाँ बनाते और लकड़ी का काम भी किया करते थे। लेकिन अब जंगल आरक्षित कर दिए गए, जंगलों से लकड़ी की कटाई नहीं होगी तो ना तो ये लकड़ी काट सकते हैं और ना ही रस्सी बनाने के लिए उनमें से रेशा निकाल सकते हैं। यानी कुल मिला के इनका जो मतलब रोजगार था उस सब के ऊपर प्रतिबंध लगा दिए गए। वे जो सामान तैयार करते थे उनकी कीमत इतनी कम मिलती थी कि उनकी लागत भी नहीं निकल पाती थी। व्यक्ति कोई काम कर रहा है इसलिए कर रहा है कि वो कमा करके कुछ खा सके, लेकिन ये जब रेशे बनाते थे, लकड़ी का काम करते थे, तो ये जो काम को जिसको ये करते थे उससे इनकी लागत भी नहीं निकलती थी। जब कुछ इलाकों में जंगलों की ज़बरदस्त कटाई होने लगी तो शिकार के काम से भी इनकी छुट्टी हो गई। प्राकृतिक विपदा या संकट के समय सबसे ज़्यादा मार इन्हीं पर ही पड़ती थी। क्या हुआ, जब ये जंगलों की ज़बरदस्त कटाई होने लगी, अब तो जंगलों की कटाई पर रोके, लेकिन जब होने लगी तो शिकार के काम से भी इनकी छुट्टी हो गई, अब ये शिकारी भी नहीं रहे। अब प्राकृतिक विपदा या संकट के समय सबसे ज़्यादा मार इन्हीं पर पड़ती है, ना तो शिकार करके खा सकते हैं, ना ही लकड़ी की कटाई कर सकते हैं और ना ही कोई अन्य रोजगार इनको आता है जो ये कर ले। इस जनजाति के बारे में अज्ञानता से भी काफ़ी गड़बड़ हुई है, इसी कारण बिरहोरों के बारे में जनगणना का आंकड़ा भी गलतियों से भरा है। ये जनजाति क्या है बच्चों, घुमंतु जनजाति है, कभी बिहार से उड़ीसा और उड़ीसा से मध्य प्रदेश इस तरह घूमती रहती है। तो इनकी जो जनगणना होती है ना, उस जनगणना में बहुत सारी गलतियाँ हो जाती है, तो इस अज्ञानता से इसमें काफ़ी गड़बड़ हुई, इस कारण बिरहोरों के बारे में जनगणना का जितना भी आंकड़ा है वो गलतियों से भरा पड़ा है।
यहाँ के लोग बिरहोर हैं। उड़ीसा के सुंदरगढ़ जिले में स्थानीय लोग इन्हें मन किदी कहते हैं। संबलपुर जिले में ये मन किरदिया हो जाते हैं। ये दोनों नाम बंदरों को पकड़ने में इनकी निपुणता के कारण है। अब देखो यहाँ लेखक कह रहे हैं बिहार में ये बिरहोर है, लेकिन उड़ीसा के सुंदरगढ़ के जंगलों में जब ये वहाँ रहते हैं तो वहाँ के स्थानीय लोग इन्हें मन किदी कहते हैं। मतलब नाम अलग अलग हो जाते हैं, है तो ये सब एक वही आदिवासी जनजाति है। और संबलपुर जिले में ये मन किरदिया हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि अब ये लोग क्या करने लगे, जब जंगल कटने लगे तो इनका शिकार बंद हो गए, और जब जंगलों की कटाई पर रोक लगी तो इनका काम जाम जो भी रोजगार था वो भी बंद हो गया। तो अभी बंदरों को पकड़ने का काम करने लगे। शहरों में जब बंदर आ जाते थे तो ये बंदरों को पकड़ते थे, तो इनमें इनको बड़ी निपुणता हासिल थी। अब चूंकि बंदर प्राय फसलों और फलों को बर्बाद करते रहते हैं, स्थानीय लोग इनको बंदरों को पकड़ने के लिए बिरहोरों को लगाते हैं और जंगलों के ख़त्म होने के साथ उनका यह काम भी ख़त्म हो गया। जो लोग फसल और फलों के लिए इन सब के लिए क्या करते हैं, मतलब कि इन लोगों को लगा लेते हैं बिरहोर लोगों को कि बंदर पकड़ ले हमारी फसल और फल खराब नहीं हो। लेकिन क्या है, अब जब जंगल ख़त्म हो गए तो बंदर भी धीरे धीरे कम हो गए, तो इनका ये काम भी यहाँ से ख़त्म सा हो गया। 1971 में इस खाना बदोश समूह को उड़ीसा में तीन अलग अलग जनजातियों बिरहोर, मनकीदी और मनकिरदिया के रूप में गिनती करके काम समाप्त कर दिया गया और इसी गलती को 1981 में दुरुस्त किया गया। दुरुस्त किया गया मतलब ठीक किया गया और इनकी गिनती एक जनजाति के रूप में की गई। अब क्या हुआ 1971 में क्या हुआ, इस खाना बदोश जो जनजाति है इस जनजाति को उड़ीसा में तीन अलग अलग जनजातियों मतलब इस जनजाति को उड़ीसा में तीन जगह बांट दिया, बिरहोर, मन की दी और मन कर दिया। इनके रूप में गिनती करके इनका काम समाप्त कर दिया गया। भाई अलग अलग तीन जनजाति बता दी, इनके अलग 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 इनकी गिनतियां कर दी। और जब इस गलती को 1981 में ठीक किया गया तो इनकी गिनती एक जनजाति के रूप में की गई कि ये तीनों क्या है, ये एक ही है, लोगों ने इनके नाम अलग अलग कर दिए हैं। इस तरह उस राज्य में बिरहोरों की संख्या में चौवालीस प्रतिशत का इजाफा हो गया, जबकि सच्चाई यह थी कि उनका समूह कम होता जा रहा था। मतलब जब तीनों को मिलाकर के बिरहोरो, मन की दी, मन किर दिया है तो ये है कि जब तीनों को मिलाकर के जब जनगणना की गई तो ऐसा लगा मानो चौवालीस प्रतिशत का मतलब इजाफा हुआ, चौवालीस प्रतिशत लोग बढ़ गए, लेकिन वास्तव में क्या है, इनका समूह धीरे धीरे कम होता जा रहा है। उड़ीसा सरकार ने इस बढ़ोतरी पर अपनी पीठ थपथपाई, इसलिए बिरहोरों के बारे में आंकड़ा बेहद अविश्वसनीय है। यानी उड़ीसा सरकार ने कह दिया भाई इन तीनों जनजातियों को जो तीन नाम दे रखे थे एक ही जनजातियों को, सबको मिला करके जब इनकी जनगणना कराई तो वो थोड़ी मतलब उसमें इजाफा निकला चौवालीस प्रतिशत तक। तो उड़ीसा सरकार ने मतलब कि इस पर अपनी पीठ थपथपाई कि देखो बिरहोरों की जो जनसंख्या उसमें बढ़ोतरी हुई है, लेकिन बिरहोरों के बारे में ये आंकड़ा बेहद अविश्वसनीय है कि कितने सही हैं, कितने गलत हैं, कितने लोग हैं इस जनजाति में या कितने नहीं हैं।
शिकारी के रूप में बिरहोर लोग बड़े बड़े जंगलों के साथ अपने जीवन की भरपूर संगति बैठा कर रहते थे। जंगलों का उन्होंने कभी फिजूल इस्तेमाल नहीं किया और हमेशा अपने विवेक से काम रह लेते रहे। देखो बच्चों, आज का जो विकसित मानव है ना, जिसका दिमाग ज़्यादा विकसित हो गया, वो ज़्यादा विनाश कर रहा है, वो प्रकृति का संपूर्ण विनाश कर रहा है। ये आदिवासी लोग हैं, इनके जंगल को अपना घर मानते हैं और जंगल को ही अपना भगवान मानते हैं, जो भी है। तो ये क्या करते थे, मतलब शिकार के रूप में, ऐसा नहीं कि इनको जब ज़रूरत होती थी उतना ही शिकार करते थे, ये नहीं कि बिना ही मतलब शिकार करे। कई लोग अपने शौक के लिए शिकार करते हैं, ये शौक के लिए कभी भी शिकार नहीं करते थे। तो शिकारी के रूप में इन्होंने जंगलों के साथ साथ अपने जीवन की भरपूर संगति बैठा कर रहा करते थे कि भाई जंगलों को बिल्कुल भी नुकसान ना हो, उल्टा जंगलों में बढ़ोतरी हो और जंगलों में ये रहा करते थे। जंगलों का इन्होंने कभी भी फिजूल इस्तेमाल नहीं किया, बेकार में ही जंगलों को काटा नहीं इन्होंने, और हमेशा विवेक से काम लेते रहे कि हमको कितना प्रतिशत जंगल की आवश्यकता है। और फिर उसी प्रकार इन्होंने जंगली जो जंगल में पेड़ पौधे उनमें भी इन्होंने काफ़ी बढ़ोतरी की थी। यहाँ तक कि कायदे से देखा जाए तो उनकी बस्तियों में दस से ज़्यादा झोपड़ियाँ नहीं दिखाई देती। उनकी ये बस्तियाँ जंगल में चारों तरफ फैली रहती है। इससे फ़ायदा यह होता है कि जो विभिन्न समूह हैं उनको जंगल के संसाधनों में हिस्सा बांटने का सामान और उचित अवसर मिल जाता है। देखो बच्चों, इनका एक मतलब कितना अच्छा इनका एक प्लान है, योजना है, उसके अनुसार ये रहते हैं। मान लो एक जंगल है, उस जंगल में क्या करते हैं, दस दस घरों की बस्ती बना लेते हैं दूर दूरी पर, जंगल के बाहरी इलाके में दूरी दूरी पर दस दस घरों की बस्ती इसलिए बना लेते हैं भाई एक जगह एक साथ बहुत सारे जने रहने लगेंगे, सौ पचास घर हो जाएंगे तो उस साइड का जंगल बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। इसलिए ये क्या करते थे, दस से ज़्यादा झोपड़ियाँ नहीं बनाते और इनकी बस्तियाँ जंगल के चारों तरफ फैली रहती है, जंगल के बाहर चारों तरफ फैली रहती है। उससे क्या फ़ायदा होता है, इनके जंगल के जो संसाधन हैं, जितने भी जंगल में संसाधन हैं, फलों के पेड़ हैं, लकड़ियों के, जो भी इनको जो भी चाहिए होता है वो क्या है आपस में आराम से बढ़ जाता है, एक ही जगह पर जंगल समाप्त नहीं होता है, तो हिस्सा बांटने का सामान उच और उचित अवसर इनको प्राप्त हो जाता है। आज अपनी पैतृक भूमि बिहार में वे जंगलों की अभूतपूर्व कटाई और विकास के शिकार हो गए। इनकी पैतृक भूमि क्या है, ये बिहार से निकले हैं और वहाँ के जंगलों की जो बहुत ज़्यादा कटाई हुई है, अभूतपूर्व कटाई हुई है, और वहाँ जो विकास हुआ है, जंगलों को काट करके जो शहरों का विकास किया गया है उसके ये शिकार हो गए। मतलब इन लोगों के ऊपर वो जो मार पड़ी है जंगलों की कटाई की और विकास की जो मार पड़ी है उसके शिकार ये बिरहोर लोग हो गए। इनकी इस दुरावस्था के लिए शराबखोरी भी काफ़ी हद तक जिम्मेदार है। यानी ये जो इनकी अवस्था हुई है, ये जो जनसंख्या इनकी कम हुई है, मृत्यु दर इनकी बढ़ी है और जन्म दर कम हुई है, लोगों को रोज़गार नहीं मिला, इनका विकास मतलब एक योजना के अनुरूप नहीं हुआ, विकास करने की कोशिश की गई लेकिन विकास इनके अनुकूल नहीं हुआ, तो उन सबसे क्या है, इनकी जनसंख्या कम हुई है लेकिन इनकी और दुरावस्था के लिए शराबखोरी भी इसके लिए जिम्मेदार है। ये शराब भी बहुत अधिक मात्रा में पिया करते हैं। बावजूद इसके यहाँ कोई अपराध नहीं है, यानी इतनी शराबखोरी है यहाँ, उसके बावजूद भी इस जनजाति में कोई अपराध नहीं होता है। झबर पंचायत के एक सदस्य ने बताया ये लोग एक अद्भुत प्राणी हैं। क्या है? अद्भुत प्राणी है, यानी मददगार प्राणी है, हर दूसरे की मदद करने में तत्पर तैयार रहते हैं। देखो, अगर इन्हें पता चल जाता है कि एक मील दूर पर भी कहीं कोई डकैती वगैरह पड़ रही है तो ये उसे अपना व्यक्तिगत मामला मानते हुए लाठी डंडा लेकर दौड़ पड़ते हैं। मैंने आज तक किसी बिरहोर के, बिरहोर को अपराध करते हुए नहीं देखा। जबर के लोग बिरहोरों के प्रति असाधारण रूप से उदार हैं। जबर गांव के बाहर रहते हैं ये लोग, तो जब इनको पता चल जाता है इन बिरहोरों को एक मील दूर भी कहीं कोई डकैत है, किसी को लूट रहे कर रहे हैं, तो इनका कोई उसमें मतलब नहीं है, इनका कोई रोल नहीं होता, फिर भी ये उसकी मदद करने के लिए लाठी डंडे लेकर दौड़ पड़ते हैं। और आज तक किसी ने भी इन बिरहोर जनजाति के लोगों को कोई भी अपराध करते हुए नहीं देखा। जबर जिसके जबर गाँव के आसपास ये लोग रहते हैं, तो जबर के लोग हैं जो बिरहोरों के प्रति असाधारण रूप से उदार है और उनका क्या है मतलब उनका एहसान भी मानते हैं। बेशक पलामू और हजारीबाग के अलावा इन लोगों को आमतौर पर उपेक्षा का शिकार होना ही पड़ा है। मतलब जबर के लोग हैं वो तो इनके लिए उदार हैं, लेकिन पलामू और हजारीबाग के अलावा, पलामू और हजारीबाग में भी इनकी जनसंख्या है, वहाँ पर भी लोग इनके प्रति उदार है, लेकिन आमतौर पर इन्हें उपेक्षा का शिकार ही होना पड़ा है। सरकार विकास के नाम पर जो विकास कर रही है, वो विकास का जो योजनाएं बना रही है, वो इनके प्रति बिल्कुल भी उदार नहीं है। जहाँ तक सरकारी कार्यक्रमों की बात है, इनमें से ज़्यादातर बेकार ही साबित हुई है। इसे आप ये भी कह सकते हैं कि सरकारी कार्यक्रमों को भ्रष्ट तंत्र ले उठता है। सरकार इनके लिए क्या करती है, बहुत सारे कार्यक्रम बनाती है विकास के लिए, लेकिन बीच में इस सरकारी कार्यक्रम को कौन ले उठता है, भ्रष्ट तंत्र जो बीच में बैठा है। आवास योजनाएं विनाशकारी साबित हुई, क्योंकि जिन वास्तुकारों ने इनके मकानों की योजना तैयार की उन्होंने कभी बिरहोर लोगों को देखा ही नहीं था। देखो बच्चों, हर व्यक्ति अपने रहने के हिसाब से मकान बनाता है, बनाता है ना कि मतलब किस तरीके के लोग किस तरीके के मकानों में रहना पसंद करते हैं, अपन अपने हिसाब से अपना एक घर बनाते हैं। तो ये क्या बिरहोर लोग किस तरीके के मकानों में रहते हैं, सरकार ने इनके लिए मकान तो बनवा दिए, लेकिन उन वास्तुकारों से जिन्होंने इनके लिए मकान बनाए उन्होंने इनको कभी देखा ही नहीं कि किस तरीके से रहते हैं, तो इनके लिए किस तरीके के मकान बनाए जाएँ। तो इनकी जितनी भी योजनाएँ थी वो सब विफल हो गई। सरकार की आवास योजनाएँ इनके लिए विनाशकारी साबित हुई, इनको बसाया नहीं जा सका क्योंकि बस नहीं सकते, इनके पास रोजगार नहीं है। ये एक घुमंतू खाना बदोश जनजाति है और इनकी व्यवहारिक विशेषताओं को भी कोई जानकारी नहीं थी। इन आदिवासियों के स्वास्थ्य संबंधी चिंताजनक स्थिति को देखते हुए सरकार ने कुछ योजनाएं तैयार की, लेकिन अफसर और उनके दलालों ने उन योजनाओं के लिए निर्धारित रकम को हड़प लिया। इनकी जो व्यवहारिक विशेषताएं हैं कि इनकी क्या मतलब, हाँ, जो व्यक्ति होता है वो प्रकृति के अनुसार अपने आप को ढालता है। इन लोगों ने अपने जंगल और प्राकृतिक वातावरण में रहने के अनुकूल अपने आप को ढाल रखा है। अब ये शहरों में नहीं बस सकते हैं, तो इनके लिए जो मकान बनाए गए वो मकान भी इनके अनुरूप नहीं थे। साथ ही इनकी व्यवहारिक विशेषताएं क्या है उसकी भी किसी को जानकारी नहीं थी। भाई इनके ऊपर रिसर्च की जाए, कुछ शोध हुआ हुआ हो इन आदिवासी जनजाति के ऊपर, तो इनके ऊपर विकास के कार्यक्रम भी किए जाए, लेकिन बिना शोध किए इनकी बिना व्यवहारिक विशेषताओं को देखे हुए इनके लिए आवास योजना बना दी और ये चीज इनके लिए स्वास्थ्य की सुविधाएं कर दी, जिनको बीच में ही भ्रष्ट सरकारी तंत्र है जो हड़प कर खा गया। इन आदिवासियों की स्वास्थ्य संबंधी चिंताजनक स्थिति को देखते हुए सरकार ने कुछ योजनाएं तैयार की, क्योंकि ये लोग शराब पीते थे और शराब पीने से क्या है बहुत सारी बीमारियाँ होती है। लेकिन अफसर और जो दलाल थे उन्होंने इन योजनाओं के लिए जो निश्चित निर्धारित रकम थी उसको बीच में ही हड़प लिया और वो योजना इनके पास तक पहुंची ही नहीं।
झबर गांव के एक निवासी ने हंसते हुए कहा कि यहाँ तक कि इनके पास तीसरी फसल भी नहीं पहुँच सकी। यानी झबर के जो लोग हैं, जो इनके आदिवासियों के नज़दीक में रहते हैं, उन्होंने कहा इनके पास तो कुछ ही नहीं पहुंचता है विकास के नाम पर। जो तीसरी फसल, तीसरी फसल है वो भी इनके पास नहीं पहुंची। फसल तो दो ही होती है साल में। तो लेखक यहाँ जानना चाहते हैं कि तीसरी फसल कौन सी है जो इन तक नहीं पहुंची। मैंने उत्सुकतावश पूछा, तीसरी फसल का क्या मतलब है? मुझे तो अभी तक केवल दो ही फसलों की जानकारी है। मैंने गौर किया कि उसे इसी सवाल की उम्मीद थी। यानी जो व्यक्ति झबर का बता रहा था कि इनके पास तो तीसरी फसल तक का जो पैसा है वो नहीं पहुंचता, तो लेखक ने पूछा ऐसी कौन सी तीसरी फसल है? तो वो व्यक्ति बता रहा है कि उसने बताया इस इलाके में तीसरी फसल है सूखा राहत। सूखा राहत के लिए जो पैसा आता है, कई बार जहाँ अकाल पड़ जाते हैं, सूखा पड़ जाता है, तो सरकार पैसे देती है, न, वो मनरेगा में जैसे काम कराती है, इस तरह मनरेगा में काम होते हैं और मतलब जगह जगह काम करा करके कुछ पैसा दिया जाता है। तो जो सूखा राहत का जो पैसा है वो तीसरी फसल है, इसके लिए बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है, लेकिन इस फसल को आमतौर से ब्लॉक स्तर के अफसर और उनके ठेकेदार दोस्त काट ले जाते हैं। यानी झबर का व्यक्ति बता रहा है कि इनके लिए बहुत सारी योजनाएं हैं, बहुत सारे विकास के कार्यक्रम हैं, बहुत पैसा इनके नाम से आता है, लेकिन जो सूखा राहत का पैसा आता है, बाकी पैसा तो भ्रष्ट तंत्र वो हड़प ही लेता है, लेकिन सूखा राहत का जो पैसा आता है उसे ब्लॉक स्तर के अफसर और उनके ठेकेदार दोस्त काट ले जाते हैं, यानी बीच में ही वो लोग उसको हड़प लेते हैं। केवल मामूली सा हिस्सा जनता तक पहुंचता है। अब उस मामूली से हिस्से में से बिरहोर लोगों को क्या मिले? वे तो जंगल में कंद मूल और बेर मौसमी फल आदि खाकर जिंदा रहते हैं और कभी-कभी तो कई कई दिनों तक भूखे भी रह जाते हैं। यानी फलों को व्यक्ति खाएगा तो फल एक सीजन में कितने आ सकते हैं, तो ये बेचारे उन्हीं को खा करके कंदमूल और बेर मौसमी फलों को खाकर जिंदा रहते हैं और कई कई बार तो ये मतलब कई दिनों तक भूखे भी रहते हैं। जब हमने राम वृक्ष बिरहोर को देशज लोगों के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे के बारे में बताया तो उसे बहुत आश्चर्य हुआ। ये राम वृक्ष बिरहोर नाम का एक आदिवासी जनजाति व्यक्ति था, इसको मतलब कि लेखक कह रहे हैं हमने देशज लोगों की अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, देशज लोग यानी कि जो जनजातीय लोग हैं उनके अंतर्राष्ट्रीय वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे के बारे में बताया भी सरकार तुम्हारे लिए इतने काम कर रही है, तो उसे बहुत आश्चर्य हुआ। उनको तो खाने को ही नहीं मिलता, रहना, रहने के लिए जो मकान बनाए वो उनके अनुरूप नहीं थे। तो ये जब इसको बताया गया कि आप लोगों के नाम से अंतर्राष्ट्रीय वर्ष मनाया जाता है तो उसे बड़ा आश्चर्य हुआ। क्या सचमुच ये हम लोगों के लिए बनाया गया था? उसने सवाल किया। फिर कुछ देर सोचने के बाद उसने कहा ऐसा नहीं हो सकता, अगर ऐसा होता तो हम अभी तक इस हालात में नहीं पड़े रहते। उसने अपना सामान उठाया और चुपचाप वहाँ से चला गया। एक बिरहोर व्यक्ति था, उससे कहा गया कि आपके नाम पर अंतर्राष्ट्रीय देशज वर्ष मनाया जाता था। उसने कहा नहीं नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, यदि ऐसा होता तो हम इस तरीके से नहीं रहते और हमारा ये हाल नहीं होता। और उसने अपना सामान उठाया और चुपचाप वहाँ से चला गया। चौबे ने कहा जहाँ तक मुझे जानकारी है इस क्षेत्र में कभी किसी बिरहोर का नाम मतदाता सूची में नहीं रहा। यानी कि जो झबर का व्यक्ति चौबे था उसने बताया कि जहाँ तक मुझे जानकारी है कि इस क्षेत्र में झबर के बाहर जो बिरहोर लोग रह रहे हैं उस क्षेत्र में किसी भी बिरहोर का नाम मतदाता सूची में नहीं है। तो बच्चों, जो लोग हमारे देश में रह रहे हैं, जो हमारे देश के हैं, जो हमारे मतलब हमारी जो जनजातियां हैं जिनका विकास नहीं हुआ, उनका नाम मतदाता सूची में होना आवश्यक है। लेकिन बिरहोर जनजाति जिसके ऊपर ये एक विशेष रिपोर्ट लिखी गई है, उनमें से किसी भी जनजाति के किसी भी व्यक्ति का नाम मतदाता सूची में नहीं है। यह समूह भारतीय समाज के सबसे निचले हिस्से में रहता है। खरगोश पकड़ना, रस्सियाँ बुनना, तैयार होने पर तैयार होने पर कुछ डोलचियाँ बेच देना, इन गतिविधियों को देखते हुए लगता है कि बिरहोर लोग अभी किसी दूसरे युग में रह रहे हैं। उनके अंदर जमा पूंजी रखने की प्रवृत्ति नहीं है और उनका जीवन आत्मसम्मान से भरा रहता है। ये बिरहोर लोगों के बाद के बारे में हमने एक विशेष रिपोर्ट फीचर प्लस हमने क्या किया है, इसको उल्टा पिरामिड के रूप में इसको लिखा है। तो यह समूह भारतीय समाज के सबसे निचले हिस्से में रहता है। खरगोशों को पकड़ना, रस्सियाँ बनना और तैयार होने पर कुछ डोलचियाँ जो बनती हैं उनको बेच देना, इन गतिविधियों को देखते हुए लगता है कि बिरहोर लोग अभी किसी दूसरे युग में रह रहे हैं। दूसरे युग में मतलब जो हमारा विकसित युग है, जिस विकसित युग में आज हम कहाँ चल रहे हैं, डिजिटल दुनिया में आज हम रह रहे हैं, वहाँ ये बिरहोर लोग हैं, इनको खाने और रहने को भी जगह नहीं है। इनके अंदर क्या है, जमा पूंजी रखने की प्रवृत्ति नहीं है, यानी संचय की बिल्कुल भी प्रवृत्ति नहीं है। जिस तरह मानव प्रवृत्ति संचय की होती है, धन संचय की वो प्रवृत्ति इनके अंदर नहीं है और इनका जीवन है जो सदैव आत्मसम्मान से भरा रहता है। तो देखो बच्चों, ये हमने बिरहोर लोगों के बारे में जाना। ये एक विशेष रिपोर्ट थी जिसको हमने बिरहोर लोगों के ऊपर लिखी हुई थी, इसको हमने पढ़ा। अब हम देखेंगे विचार परक लेखन, लेख, टिप्पणियां और संपादकीय। हमारा फीचर हो गया। हमने जब पाठ शुरू किया था तो हमने उसमें एक सूची देखी थी, उस सूची के अंतर्गत हमने देखा था हम क्या-क्या पढ़ेंगे। पिछली कक्षा में हमने फीचर के बारे में पढ़ा, उसके बाद हमने विशेष रिपोर्ट को उदाहरण के साथ पढ़ा। आज हम विचार परक लेखन, लेख, टिप्पणियां और संपादकीय के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखो बच्चों, अखबारों में समाचार और फीचर के अलावा विचार परक सामग्री का भी प्रकाशन होता है। अखबार का तीसरा चौथा पेज आता है, वो संपादकीय एक पृष्ठ आता है, आता है ना, उसमें निबंध आते हैं, स्तंभ आते हैं, लेख आते हैं, संपादकीय आती है, आती है ना। तो इस तरह ये विचार परक सामग्री का भी प्रकाशन होता है। कई अखबारों की पहचान उनके वैचारिक रुझान से होती है। एक तरह से अखबारों में प्रकाशित होने वाले विचारपूर्ण लेखन से उस अखबार की छवि बनती है। कई लोग तो क्या करते हैं, समाचार तो देखते ही हैं, लेकिन इस जो ये पेज है, कौन सा विचार परक जो संपादकीय पेज है, इसको पढ़ने में बहुत रुचि दिखाते हैं। और कई कई अखबार तो इस संपादकीय पेज के मतलब अच्छा होने के कारण ही ये अखबार बिकते हैं, इनकी प्रतियां बिकती है और उससे ही अखबार की अच्छी छवि बनती है।
अखबारों में संपादकीय पृष्ठ पर प्रकाशित होने वाले संपादकीय अग्रलेख लेख और टिप्पणियाँ इसी विचार परक पत्रकारीय लेखन की श्रेणी में आती हैं। हम पत्रकारीय लेखन श्रेणी देख रहे हैं तो अखबारों में जो संपादकीय पृष्ठ पर संपादकीय पृष्ठ पर प्रकाशित होने वाले संपादकीय अग्रलेख, लेख और टिप्पणियाँ इसी विचार परक पत्रकारीय लेखन की शैली में आते हैं। मतलब समाचार तो होते ही हैं अखबार में, उसके अंतर्गत उसके अलावा ये सब चीज़ें भी उनमें होती है और ये भी लेखन शैली में आती है। इसके अलावा विभिन्न विषय के विशेषज्ञों या वरिष्ठ पत्रकारों के स्तंभ कॉलम भी विचारपरक लेखन के तहत आते हैं। जो वरिष्ठ पत्रकार हैं, जो विषयों के विशेषज्ञ हैं, वो जो अपने विचार लिखते हैं, जो निबंध लिखते हैं, जो स्तंभ लिखते हैं, वो भी विचारपरक लेखन के तहत आते हैं, जो कि संपादकीय पृष्ठ पर पाई जाती हैं। कुछ अखबारों में संपादकीय पृष्ठ के सामने आप एड पृष्ठ पर भी विचारपरक लेख, टिप्पणियाँ और स्तंभ प्रकाशित होते हैं। कुछ ऐसे मतलब अखबार होते हैं जिनमें क्या होता है, जो संपादकीय पृष्ठ के सामने आप एड पे एक पृष्ठ होता है, उस पर भी विचारपरक लेख, टिप्पणियाँ और स्तंभ प्रकाशित होते रहते हैं। हम इसकी गतिविधि देखेंगे बच्चों। अपने क्षेत्र की किसी समस्या पर 250 शब्दों की एक विशेष रिपोर्ट तैयार कीजिए। उसे अपने शहर या क्षेत्र से प्रकाशित होने वाले अखबार में प्रकाशन के लिए भेजिए। विशेष रिपोर्ट तैयार करने के लिए उस समस्या की तह में जाने की कोशिश कीजिए। समस्या से पीड़ित या परेशान लोगों से बातचीत करने के अलावा संबंधित विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों से भी उनका पक्ष पूछिए। ये एक विशेष रिपोर्ट की गतिविधि है, जो विशेष रिपोर्ट हमने पिछली अभी पढ़ा है, जिसके बारे में हमने उदाहरण सहित पढ़ा है, उसको इस तरीके की हमको एक विशेष रिपोर्ट बनानी है जो आप अपनी कक्षा कक्ष में बना करके अपने शिक्षक को दिखा सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे संपादकीय लेखन। क्या पढ़ेंगे? संपादकीय लेखन। संपादकीय पृष्ठ पर प्रकाशित होने वाले संपादकीय को उस अखबार की अपनी आवाज़ माना जाता है। संपादकीय पृष्ठ पर जो संपादक के द्वारा लिखा जाता है, जो अखबार का संपादक है, वो जो अपने विचार लिखता है, वो उस अखबार की आवाज़ माना जाता है कि अखबार कितना उच्च स्तर का है। संपादकीय के जरिए अखबार किसी घटना, समस्या या मुद्दे के प्रति अपनी राय प्रकट करते हैं। संपादकीय किसी व्यक्ति विशेष का विचार नहीं होता है, इसलिए उसे किसी के नाम के साथ नहीं छापा जाता है। संपादकीय पृष्ठ में जो निबंध, लेख या स्तंभ जो आते हैं, उसमें किसी की व्यक्तिगत किसी के विचार नहीं होते हैं। वो जो लिखा हुआ होता है वो किसी घटना, समस्या या मुद्दे के प्रति अपनी राय देना होता है। तो उसके नीचे यहाँ क्या है, यहाँ संपादकीय लिखा हुआ होता है। क्या लिखा हुआ होता है? संपादकीय लिखा हुआ होता है, ना कि वहाँ किसी का नाम लिखा हुआ होता है। तो किसी के नाम के साथ इसे नहीं छापा जाता है। संपादकीय लिखने का दायित्व तो उस अखबार में काम करने वाले संपादक और उसके सहयोगियों पर होता है। संवाददाता घटना को देखता है, समाचार बना करके लाता है, फिर संपादक कक्ष में जाती है और उसमें काट छाट होती है समाचार में, और फिर वो सूचना है जो समाचार के रूप में मतलब हमारे अखबारों में छपती है। तो संपादकीय लिखने का दायित्व किसी संवाददाता का नहीं होता। संपादकीय लिखने का दायित्व अखबार में काम करने वाला जो संपादकीय कक्ष है, जिसमें संपादक और उसके सहयोगी बैठते हैं, उनका ये दायित्व होता है कि वो अखबार को अच्छा और उचित स्तर का बनाने के लिए उसमें संपादकीय निबंध है, लेख है, घटनाएँ हैं, कोई समस्या है, कोई मुद्दा है, कोई उस पर अपने विचार प्रकट करें। आमतौर पर अखबारों में सहायक संपादक संपादकीय लिखते हैं, कोई बाहर का लेखक या पत्रकार संपादकीय नहीं लिख सकता है। देखो, जो अखबार का जो संपादक होता है या तो वो स्वयं लिखे, नहीं तो जो सहायक संपादक होते हैं वो ही क्या करते हैं, संपादकीय लिखते हैं, और कोई बाहर का लेखक या पत्रकार उसमें संपादकीय नहीं लिख सकता है। आप राजस्थान पत्रिका को यदि देखते हैं तो पत्रिका में जो उसके संपादक हैं वो उसमें पूरा क्या करते हैं, अपनी संपादकीय प्रतिदिन की संपादकीय उसमें लिखते हैं। हिंदी के अखबारों में कुछ तीन, कुछ में दो और कुछ में केवल एक संपादकीय प्रकाशित होता है। संपादकीय का एक यहाँ उदाहरण प्रस्तुत है। तो देखो बच्चों, हिंदी के अखबारों में कुछ में तो क्या है तीन, कुछ में दो और कुछ में केवल एक ही संपादकीय प्रकाशित होती है। संपादकीय का एक उदाहरण यहाँ हम देखेंगे कि संपादकीय किस तरह लिखी जाती है, उसे हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे। तब तक आप एक विशेष रिपोर्ट तैयार कीजिए जो कि गतिविधि के रूप में आई है, और एक विशेष रिपोर्ट हमने जो अभी पढ़ी है उसको आप पढ़िए कि उसमें किस तरह फीचर और समाचार को हमने, मतलब समाचार जो कि उल्टा पिरामिड के रूप में लिखा जाता है, दोनों को मिक्स करके किस तरह हमने विशेष रिपोर्ट लिखी है। इसके साथ ही संपादकीय के बारे में पढ़िए, पढ़ करके इसको समझने का प्रयास कीजिए कि संपादकीय है जो केवल संपादक ही लिख सकता है या सहायक संपादक लिख सकता है, बाहर का लेखक या वरिष्ठ पत्रकार उसके बारे में कुछ नहीं लिख सकते हैं। केवल जो अखबार का संपादक है वो ही अखबार में संपादकीय लिख सकते हैं। तो हमने यहाँ संपादकीय का जो उदाहरण है वो हम अगली कक्षा में देखेंगे। तब तक आप इसे पढ़िए और पढ़ करके समझने का प्रयास कीजिए। धन्यवाद।